फ्रेंड्स, I hope आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम FIBRE TO FABRIC की बात करने वाले हैं। ये हमारी chemistry सीरीज़ रहेगी। अब से एवरी थर्सडे आपको chemistry सीरीज़ की वीडियो देखने को मिलेगी और आगे भी हम काफ़ी अच्छे अच्छे टॉपिक्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसमें डिस्कस करते रहेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हमें instagram पर फॉलो कर लें। instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में जनरली हम एनिमल Fibre की बात करने वाले हैं और मोस्टली एनिमल Fibre मेनली वूल और सिल्क ही होता है। तो हम इन दोनों मेन टॉपिक्स में जितने भी प्रोसेसेस होते हैं सबको कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले वूल की बात करते हैं। तो वूल कहाँ से मिलती है? शीप, गोट, याक, इस तरह के जो भी हेयरी एनिमल्स होते हैं उन पर से वूल हमें मिलती है। अब जो ये हेयरी एनिमल्स हैं जैसे कि शीप है, तो इनकी जो ये वूल है जिसको कि फ्लीस कहा जाता है, क्योंकि इनके हेयर्स होते हैं तो इनको फ्लीस कहा जाता है। तो ये दो तरह के होते हैं। एक तो ये, अ, कोर्स बियर्ड हेयर होते हैं, मतलब कि काफ़ी घने वाले जो बाल होते हैं। दूसरे होते हैं फाइन सॉफ्ट अंडर हेयर, मतलब कि जो स्किन के बिल्कुल साथ छोटे-छोटे हेयर्स होते हैं, ये भी वूल बनाते हैं। तो दो तरह के फ्लीस होते हैं, ये आप याद रखेंगे। अब जो सबसे फाइन अगर मैं बात करूँ Fibre बनाने के लिए, मतलब वूल बनाने के लिए जो सबसे फाइन fibres होते हैं वो ये, अ, सॉफ्ट अंडर हेयर ही होते हैं, फाइन सॉफ्ट अंडर हेयर ही होते हैं जो कि स्किन के साथ लगे होते हैं। अब उसके बाद अलग-अलग जगहों पर कौन-कौन से एनिमल्स हैं जिनको कि वूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो याक की वूल आपको मेनली तिब्बत और लद्दाख जैसे एरियाज में देखने को मिलेगी। उसके बाद मोहेर है। मोहेर एक टाइप की वूल है जो कि अंगोरा गोट से मिलती है। अंगोरा गोट, ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये अंगोरा गोट की है और ये मेनली जम्मू एंड कश्मीर में आपको देखने को मिलेगी। अब जो ये वूल ऑब्टेन हो रही है गोट के हेयर से, तो एक आपने सुना होगा कि जम्मू एंड कश्मीर की काफ़ी फेमस शॉल्स आती हैं जिसको कि पश्मीना शॉल कहा जाता है। तो इस शॉल के लिए जो ये फाइन हेयर्स होते हैं, अंडर हेयर्स होते हैं, अंडर फर होती है जो इनकी, वही यूज़ की जाती है, राइट। अब उसके बाद कैमल के जो हेयर्स होते हैं वो जैसे अगर आप रेगिस्तान जैसे एरियाज़ में जाएँगे तो वहाँ पे, अ, कैमल के जो हेयर्स होते हैं उसको वूल के, वूल बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद ललामा और अल्पासा, तो ये हैं ललामा और ये है अल्पासा। ये साउथ अमेरिका में पाया जाता है, इनको भी वूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मोस्टली ये दोनों आस, आपस में सेम स्पीसीज के, ऐसे कह सकते हैं कि कज़न्स हैं एक दूसरे के। तो इनमें सिर्फ डिफरेंस ये है कि जो ललामा है उसकी वूल थोड़ी सी हार्ड होती है एज़ कंपेयर टू अल्पासा, और ये साइज़ में भी थोड़ा सा बड़ा होता है अल्पासा से।
राइट। अब नेक्स्ट चलते हैं प्रोसेसिंग fibres इनटू वूल। अब जो fibres हमने ले लिए हैं उनसे वूल बनती कैसे है, तो पहला स्टेप है शेयरिंग। मतलब क्या है कि जो फ्लीस है उसको शीप के जो बॉडी है उस पर से अलग कर दिया जाता है। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि पूरी स्किन के साथ जो उसके फ्लीस हैं, पूरी वूल है उसके ऊपर से वो लेयर को हटा दिया जा रहा है। इस प्रोसेस को ही शेयरिंग कहा जाता है। उसके बाद सेकंड प्रोसेस है जो स्काउरिंग। उसमें क्या होता है कि जो ये जो आपने वूल उतारी है इसको धोया जाता है, क्योंकि इस पर से डर्ट, ग्रीस, अगर ऑयल कुछ भी लगा हुआ है तो वो हट जाएगा। पहले ये काम हाथों से या एक बड़े से टैंक में डाल करके किया जाता था, लेकिन आजकल ये फैक्ट्रीज वगैरह में किया जाता है, बड़ी-बड़ी मशीनों के इस्तेमाल से किया जाता है। उसके बाद थर्ड स्टेप, ये आप सेकंड स्टेप देख सकते हैं। उसके बाद थर्ड स्टेप है सॉर्टिंग। तो सॉर्टिंग क्या है कि हाथ, हाथ, हाथों के इस्तेमाल करके जो छोटी-छोटी चीज़ें अगर धोने के बाद भी रह गई हैं तो उनको चुन लिया जाता है और इसी स्टेप को सॉर्टिंग कहा जाता है। अब फोर्थ स्टेप में क्या होगा कि जो हमारे पास फ्लफ़ी fibres बच जाते हैं, जिसको कि बुर कहा जाता है, आपके स्वेटर पे भी सर्दियों में हमारे स्वेटर पे बुर आ जाती है, उसी तरह अब ये भी बुर वैसे ही होती है। तो इसको क्या करते हैं कि जो ये बुर होती है इसको दोबारा से सोर्स किया जाता है, मतलब कि धोया जाता है, फिर ड्राई किया जाता है और फिर वूल बनाने के लिए जो ये fibres हैं इनका यूज़ कर लिया जाता है, राइट। अब फिफ्थ स्टेप है, तो फिफ्थ स्टेप में क्या करेंगे कि जो हमारे पास वूल बन के आ गई है इसके ऊपर अलग-अलग कलर्स कर देंगे। जैसे कि आपने मार्केट में देखा होगा रेड कलर की वूल आती है, ब्लू कलर की आती है, तो अलग-अलग कलर्स इनके ऊपर कर दिए जाते हैं। तो फिफ्थ स्टेप में होता है। नेक्स्ट सिक्स स्टेप में क्या होगा कि अब जो ये fibre जिनके ऊपर कलर कर दिए हैं अब इनको स्ट्रेट किया जाता है, बिल्कुल सीधा इनको कर दिया जाएगा, कॉम किया जाएगा और then उनको एक ऊन के गोले में रोल कर दिया जाता है, राइट। आपने देखा होगा कि ऊन का हमेशा गोला बन के आता है, तो ये गोले में रोल कर दिया जाता है इनको और फिर स्वेटर्स और जो भी अगर आपको वूलन क्लोथ्स बनाने हैं तो उनके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, राइट। तो आप ये छः स्टेप्स हैं, याद रखेंगे, काफ़ी ईजी है। उसके बाद सिल्क, तो सिल्क कहाँ से हमें मिलता है, क्योंकि सिल्क Fibre क्या है, एनिमल Fibre भी इसको कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं उनसे ही सिल्क Fibre मिलता है। अब जो ये सिल्क का ये हम कह सकते हैं कि सिल्क को पालना या सिल्क पालन को जो कह क्या कहते हैं, sericulture कहा जाता है, राइट। तो अब life history of silk moth, पूरी की पूरी हिस्ट्री क्या है? तो देखिए जो फीमेल सिल्क होती है वो एग्स को ले करती है, हैच करती है, लार्वा बनता है। उस लार्वे को ही कैटरपिलर या सिल्क मोथ कहा जाता है या सिल्क वॉर्म कहा जाता है। अब ये साइज़ में थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो कैटरपिलर जो है वो अपनी नेक्स्ट स्टेज में जाने के लिए रेडी होते हैं। तो नेक्स्ट स्टेज क्या होती है? प्यूपा होती है। अब प्यूपा क्या करती है, ये अपना जो हेड होता है उसको स्विंग करती है और अपने मुंह से एक प्रोटीन का एक कुछ फ्लूइड सा स्क्रीट करती है और ये खुद को ऐसे कवर अप कर लेती है जैसे कि एट जो हमारा नंबर होता है एट, उसके शेप का कुछ दिखने लग जाता है। अब जब ये खुद को सिक्रीट करती है तो वो क्या होता है, एक प्रोटीन होता है, राइट। और जैसे ही ये हवा के एक्सपोजर में आता है वो फ्लूइड, तो वो हार्ड हो जाता है और इससे ही सिल्क fibres बनते हैं। और जबकि जो ये कैटरपिलर खुद को पूरा कवर कर लेगा सिल्क Fibre से, तो ये पूरा का पूरा क्या बन जाएगा, प्यूपा हो जाएगा, प्यूपा बन जाएगा ये, ठीक है। और इस कवरिंग को क्या कहेंगे बाहर की, तो वो होता है कुकून, राइट। अब कुकून से सिल्क कैसे बनता है, तो पूरी की पूरी प्रोसेसिंग हम जान लेते हैं। तो बहुत सारे कुकून्स को हम लेते हैं क्योंकि हमें सिल्क Fibre चाहिए। तो कुकून्स को या तो सन के एक्सपोजर में या फिर बॉईल करेंगे या फिर उनको स्टीम का एक्सपोजर देंगे और जो ये सिल्क fibres हैं इनको सेपरेट कर लिया जाता है, राइट। अब जो ये पूरी प्रोसेसिंग है जिसमें कि कुकून लिए हमारे पास सिल्क fibres आए, तो इस पूरी प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग को रीलिंग ऑफ सिल्क कहा जाता है। इसमें क्या होगा कि स्पेशल मशीन्स यूज़ की जाती हैं जिसमें कि पूरा थ्रेड्स को अनवाइंड किया जाएगा, मतलब कि स्ट्रेट रहें थ्रेड, इधर उधर उलझे नहीं, ठीक है। और कुकून से जो Fibre है उसको अलग कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, रीलिंग ऑफ सिल्क है। अब जो fibres हमारे पास आए उसको चाहे हम थ्रेड्स बना लें या फिर अगर सिल्क क्लॉथ बनाने के लिए हम वीवर्स को दे सकते हैं। तो ये पूरी प्रोसेसिंग रहेगी। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि आखिरकार सिल्क डिस्कवर कैसे हुई? तो देखिए इसकी डिस्कवरी का कोई पुख्ता सबूत है ही नहीं आज तक, लेकिन एक चाइनीज़ लेजेंड के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो एक पर्सन थे सिंग लंग ची करके, उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने ये बताया कि एक एम्परर थे हुआंग टी करके, उन्होंने अपने गार्डन में काफ़ी सारे मलबेरी ट्रीज ग्रो किए हुए थे। जब उन्होंने देखा कि उनके मलबेरी ट्रीज़ को कोई वॉर्म जो है वो खा रहा है, उसके पत्ते बर्बाद हो रहे हैं, तो उनको काफ़ी गुस्सा आया और जब उन्होंने ये देखा, उन्होंने उनको ऑब्जर्व करना शुरू किया, तो उन्होंने देखा कि जो वो वॉर्म है वो कुछ टाइम बाद अपने आसपास कुछ एक चमकीली सी चीज़, कुछ शाइनी ककून्स की तरह वो दिख रहे हैं, कुछ अपने आसपास वो कुछ शाइनी थ्रेड की तरह अपने आप को लपेट रहे हैं। तो एक दिन गलती से उनके गर्म जो चाय का कप होता है उसके बीच में एक ककून गिर गया, तो उन्होंने देखा कि जो सारे के सारे सिल्क fibres हैं वो ककून से अलग हो गए और वहीं से जो ये सिल्क इंडस्ट्री की शुरुआत हुई। तो जो सबसे पहले जो ये इंडस्ट्री है सिल्क की, तो वो चाइना में ही इसकी शुरुआत हुई थी और बहुत हज़ार सालों तक इस चीज़ को एक सीक्रेट रखा गया। और उसके बाद जब ट्रेडर्स और ट्रे, ट्रेडर्स और ट्रैवलर्स आए दूसरी कंट्री से, तो उन्होंने हर एक कंट्री में इस चीज़ का प्रचार किया और जिस रूट से वो ट्रैवलर गए थे उस रूट को आज तक भी सिल्क रूट कहा जाता है। तो ये पूरी की पूरी कहानी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये पूरा का पूरा टॉपिक, आप याद रखेंगे, काफ़ी इजी है। अब यहाँ पे लास्ट टाइम टैट से क्वेश्चन काफ़ी एक कॉमन सा क्वेश्चन आया हुआ है कि which one of the following fibre is animal fibre. तो वहाँ पे चार ऑप्शन दिए थे, कॉटन, जूट, सिल्क, एराइसिलिक। तो आपको पता है मैंने अभी लास्ट पीछे ही बताया है कि सिल्क Fibre को ही एनिमल Fibre कहा जाता है। तो काफ़ी इजी है, लेकिन इसको आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये इजी इजी चीज़ें कई बार दिमाग से स्किप हो जाती हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आपको पसंद आई होगी। इसी तरह से हमें प्यार देते रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thanks for watching.